बिस्मिल्ला रह्मान रहीं, असलाम अलेकुम बिस्निस एक्सपर्ट में हमारे पास एक न्यू मोडिफिकेशन हुए है सेल्स के मॉडियूल में जिसके हवाल इसके मैं आपको गाइड कर देती हूँ हमारे पास यहां पर सेल्स में एक फॉर्म मौझूद होता है पॉस्टेशन एक्टिवीटी का जिसमें हमारे पास तमाम सेशन की एक्टिवीटी यहां पर लॉग हो रही होती है और उससे relevant details वगारे हम यहां से देख सकते हैं हमारे पास multiple reports selection यहां पर available है जिनके through हम अपना data जोई analyze कर सकते हैं हम उस data को जोई देख सकते हैं कि कि सेशन में हमारे पास क्या sales होई थी क्या records रहते हैं वो हम तमाम चीज़ें यहां पर इस window से देख सकता है basically हमने इस पर post-session activity reports में कुछ working करवाई है मैं यहां पर get record कर लेती हूँ अपना section select करके मैं यहां पर post-activity reconciliation के tab पर click करूँगी और यहां पर मेरे पास एक selection window open हो जाएगी जिसमें से post-activity reconciliation report में select करके print कर रही हूँ जिस पर हमने modification करवाई है इस report में हमारे पास तमाम data show रहता है कि कौन सी sales हमारे पास किस type की sales रहे वो हुई है उनका discount amount उनके GSTs वगएरा तमाम details हमारे पास यहां पर show रही होती है उसी के साथ साथ हमारे पास यहां पर discount summary भी show रही होती है जिसमें हमारे पास तमाम discount types के against data आ रहा होता है यहां पर आप देख सकते हैं कि एक section show हो रहा है discount summary का जिसमें multiple discounts हैं हमारे पास आप देख सकते हैं promotional discounts, member discounts यहां पर log हो है कुछ discounts ऐसे होते हैं जिसमें मजीद types आ रही होती है let's say हमारे पास care of discount जो है इसके अंदर further हमारे पास discounts जो हैं वो add हो रहे होते हैं तो यहां पर हमारे पास पहले सिर्फ summary show रही होती थी कि यहां पर आप देख सकते हैं care of discount है जो के हमारे पास 3 invoices पे apply हुआ हो है और उनकी total sale यहां पर show हो रही है discount amount यहां पर हमारे पर show हो रहा है और इसकी तमाम details यहां पर हमारे पर show हो रही है further इसमें हमने जो wagging किया है हमने care of की details भी provide करती है जिससे यह आसानी रहेगी कि हम देख सकेंगे कि हमारे कौन सा care of पे discount है वो जादा avail किया जा रहा है customers की तरफ से उसके लिए हमने यहां पर एक और section add कर दिया है care of detail discount का जिसके अंदर तमाम care of जो है वो separately यहां पर show कर देगा कि कौन से care of पे कितनी invoices और जनरेट हुई है उनका discount amount क्या रहा है उनकी sales हमारे पास total क्या रही है वो तमाम डेटा हमारे पास यहां पर show हो रहा है जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे पास सबसे पहले sale type कर देख सकते हैं कि टेक आवे पे कितने care of रेफरेल्स हैं जो अवेल किये गए है उसके बाद उनकी detail शो हो रही है कि जैसा कि आप देख सकते है care of UBL और care of test care of के नाम से कुछ डिसकाउंट से जो अवेल किये गए है और उनकी number of invoices हमारे पास शो हो रही है उनकी sale amount शो हो रहा है कितना discount उनके अवेल किया गया है वो यहाँ पास शो हो रहा है तो इसी तरीके समझीद अगर sale types पे care of वगएर अवेल किया गया होगा तो sale type के साथ grouping में हमारे पास यहाँ पर तमाम details जो हो जाएंगी I hope यह working आपके लिए बहुत beneficial रहेगी इसके हवाले से कोई भी reviews हो feedback हो हमसे जरूर share कीज़ेगा जजा कर ला